हेलो स्टूडेंट्स, आज हम BasicMaths चैनल में आपका स्वागत करते हैं और आपको हम आज मैथ्स तो समझाएंगे, लेकिन ऐसी मैथ्स समझाएंगे जो आपको फिजिक्स में काम आएगी। ठीक है, तो आज का टॉपिक ही है ये MATHS_IN_PHYSICS। ठीक है, गणित के हम कुछ फॉर्मूले देखेंगे जो हम फिजिक्स में यूज़ करेंगे और फिजिक्स के फॉर्मूले उसमें क्रिएट करेंगे। ठीक है, यहाँ पर हमारा आज का टॉपिक है MATHEMATICAL_FORMULATION OF SECOND_LAW_OF_MOTION। Okay, तो SECOND_LAW_OF_MOTION क्या होता है, इस हिसाब से हम उसे मैथमेटिकल फॉर्मूले में कन्वर्ट करेंगे। ओके, तो SECOND_LAW_OF_MOTION क्या होता है पहले ये जानना जरूरी है। The SECOND_LAW_OF_MOTION state that the rate of change of momentum of an object is proportional to the applied unbalanced force in the direction of force. In the direction of force means the second law of the द्वितीय नियम, दूसरा नियम ये कहता है कि जो मोमेंटम होता है, संवेग होता है, उसके परिवर्तन की दर जो होती है वो समानुपाती होती है उस पर लगाए गए बल के बराबर और उसकी और उसी बल की दिशा में। ठीक है, तो इसमें हम चलिए शुरुआत करते हैं। ओके, सपोज एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, सपोज एन ऑब्जेक्ट, ठीक है, उसका मास m है, ठीक है, उसका मास m है, ये मूव कर रहा है, is moving along a straight line, ये एक सीधी रेखा में मूव कर रहा है, स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है। इसकी इनिशियल वेलोसिटी मींस, इसकी इनिशियल वेलोसिटी हम मानेंगे u and final velocity को देंगे v। Okay, और ये एक्सेलरेट हो रहा है, ठीक है, इसका त्वरण है a एक्सेलरेशन एंड और ये टाइम ले रहा है t समय, ठीक है, t समय, इसका समय है t in time t। Okay, by application of constant force, by application of a constant force, okay, constant force जिसे हम एफ बोलते हैं, एफ, ठीक है, throughout time T, throughout time T. तो इसकी मोमेंटम सबसे पहले हमें इसे इसकी मोमेंटम निकालनी होगी। जैसे कि हमने पहले बताया कि SECOND_LAW_OF_MOTION state that the rate of change of momentum. तो सबसे पहले हम इसका मोमेंट निकालेंगे। मोमेंट क्या होता है, हमें मोमेंट का फॉर्मूला पता है। मोमेंट क्या होता है, P is equal to M V, ठीक है, M is equal to mass और वी जो होती है उसकी वेलोसिटी होती है, ठीक है। तो हम इसकी पहले निकालेंगे मोमेंटम कि इनिशियल मोमेंटम क्या होगी और फाइनल मोमेंटम क्या होगी, ठीक है। तो हम इसमें पहले देखते हैं इनिशियल मोमेंटम। इनिशियल मोमेंटम को हम पी वन नाम देते हैं, is equal to M N U, and final momentum, final momentum होगी P two is equal to M V, okay. मतलब उसका द्रव्यमान मास इनटू वेलोसिटी, ये होता है मोमेंटम का फॉर्मूला, ठीक है। मोमेंटम का फॉर्मूला मास इनटू वेलोसिटी, ये इनिशियल वेलोसिटी है, ये फाइनल वेलोसिटी है, मींस ये इनिशियल मोमेंटम है, ये फाइनल मोमेंटम है। तो अब इसमें चेंज होगा, ठीक है, rate of change of momentum, ठीक है। तो इसमें चेंज निकालेंगे। चेंज ऑफ मोमेंटम क्या होगा हमारा, P two minus P one, okay. तो ये प्रोपोर्शनल होता है एक्चुअली में, ठीक है। तो ये प्रोपोर्शनल होगा, rate of change of momentum proportional होगा, ठीक है। ये प्रोपोर्शनल होगा, तो ये प्रोपोर्शनल होगा, यहाँ पर पी टू की वैल्यू रखेंगे एम वी, यहाँ पी वन की वैल्यू रखेंगे एम you, okay. यहाँ से हम देख रहे हैं कॉमन निकल रहा है एम, ठीक है। तो यहाँ से निकलेगा V V minus U, V minus U. तो इसका रेट जो होगा, ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम the rate of change of P लिख देते हैं इसे, ठीक है। Rate of change of momentum is, ये होगा प्रोपोर्शनल, ठीक है, m into V minus U by T, क्योंकि ये हमें टी समय में चेंज हो रहा था, ये हमने टी समय लिया था, यहाँ पर टी समय में चेंज हो रहा था, इसलिए ये इसे टी लिया है, ओके। सो या इसे ऐसे लिख सकते हैं, और या applied force, applied force is applied force क्या लिखे थे, F is proportional to M into V minus U upon T. Okay, ठीक है। तो अब हमें याद करना पड़ेगा न्यूटन की गति का समीकरण। याद है आपको फर्स्ट समीकरण क्या होता है? इक्वेशन वन क्या थी हमारी equation one? V is equal to U plus A T. तो यहाँ से हम v इसे पक्षांतर करेंगे तो v minus U by T is equal to हमें a मिल जाता है। तो ये जो वैल्यू मिल रही है हमें यहाँ पर दिख रही है v minus U by T, इसे हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक है, is equal to m into A, v minus U की जगह हमने a लिखा हुआ है, ठीक है, ओके। तो ये रहा हमारा एम ए मिल गया है हमें, जो एफ के प्रोपोर्शनल है, means F proportional to M A, जहाँ एम मास है उस ऑब्जेक्ट का और ए एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। ये हमारा एक्सेलरेशन आ गया था, ठीक है, F proportional to M A हमें मिल गया था। यहाँ पर हम इसे इक्वल टू करेंगे, F is equal to K M A. अब यहाँ पर के क्या है, के एक नियतांक है, जिसे हम इंग्लिश में कांस्टेंट कहते हैं, ठीक है, कांस्टेंट एक कांस्टेंट है, इसे, अ, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी कहते हैं। ये कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी है, ठीक है। Is KG metre per second square और एन मीन्स एन, ऐसे फोर्स को हम न्यूटन से भी डिनोट करते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। The unit force is also chosen that the value of constant, ठीक है, K define as the amount of that produce an acceleration of 1 metre per second square in an object of 1 KG mass. Means के एक कांस्टेंट है जो वन न्यूटन का फोर्स में वन न्यूटन के फोर्स लगा रहा है और जब और जब लगा रहा है, जब वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से, एक्सेलरेशन से वन के जी का ऑब्जेक्ट, ठीक है, वन के जी का ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, ठीक है। तो one newton is equal to होता है वन मीटर पर सेकेंड के त्वरण के एक्सेलरेशन से जब वन के जी मास के ऑब्जेक्ट को फोर्स लगाया जाए, ठीक है, तो वन न्यूटन बल उसे कहते हैं। तो इस तरीके से हमें मिल जाता है F is equal to M A, जो कि MATHEMATICAL_FORMULATION है SECOND_LAW_OF_MOTION का।